Hello you people, welcome back to my channel, my life and I'm khushy. आज की इस वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ as most of you were asking about you know Wi-Fi connection and data connectivity. तो यहाँ पे मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ guys. तो most of you were asking like हम initial days पे training days पे हम यहाँ पे data pack use कर सकते हैं या should we go for a Wi-Fi connection तो यहाँ पे मैं बताती हूँ आपको if it is your induction time तो यहाँ पे induction पे कोई आपको इतना सारे apps आपको नहीं रगने पड़ेंगे, tabs आपको नहीं चलाना पड़ेगा. So in that cases you can go with your data pack अगर आपके पास Wi-Fi connection नहीं है. For the initial of training 5 days you can use your mobile data to manage everything क्योंकि 1st day, 2nd day, 3rd day, 4, 5 इतने सारे आपको applications रण नहीं करना पड़ेगा. I know थोड़े वोत तो होते हैं but make sure अगर आप चाहते हैं mobile data से ही आप training attend करना चाहते हैं make sure बहुत अच्छे से recharge करवा के रख लीजेगा, ऐसा भी नहीं कि training के बीच में आपका mobile data खतम हो गया है because lot of data will consume यह तो मैं बता सकती हूं but approximately नहीं बता सकती हूं कि कितना data आपका consume होने लगता है ठीक है it will be like a 1gb data से भी ज्यादा होता है per day यह उससे भी कम होता है I don't know depend करती है कि आपका usage कितना है कितने सारे आप you know tabs open में रखते हैं you know आपको 9 hours पूरा google meet में login करके रखना पड़ेगा from morning to evening तो उसके लिए आपको एक ग्रूप आड किया जाएगा WhatsApp भी आपको open करके रखना पड़ेगा तो वह बहुत सरे टाप्स ऐसे होते हैं तो पूरा आपको open करके रखना पड़ेगा okay for the initial of five days you can manage with your data pack guys मैं ऐसा भी नहीं बोल रही हूं कि आपको first day induction से ही आपको wifi connection लगवाना है because I do understand कुछ लोग के पास उतना पैसन नहीं होता है the can't effort starting starting में ही effort नहीं करना चाहते हैं सोसते हैं कि you know salary or stipend मिलने के बाद they will plan all this wifi connection and all but यहां पे आप बात को समझेगा guys जैसे कि आपका phone number पे ही call आता है तो उस time पे अगर you know smart as a page पे देखते हो या you know meet पे होते हो कोई भी दूसरा काम होता है तो वह करते हो तो वहां पे problem हो सकती है connecting या buffering कुछ ऐसे होता है तो इसलिए make sure आप यहां पे numbers भी change कर लिज़े यहां पे आप एक ही कर सकते हो अगर आप चाहते हैं तो five days होने के बाद आप यहां पे connection लगवा सकते हो if not आप दो phones के साथ आप यहां पे ठीक है एक होती है calling number होती है दूसरा होता है कि data pack जो भी data pack आप चालू करते हो उस पे calls ना आए तो make sure जो भी training process से आप अगर आप ऐसे करते हो तो somehow you can manage with all these things guys बहुत ही practically मैं बता रही हूँ तो जैसे की you know training में basis होते हैं तो यह सब कुछ में देख चुकी हूँ तो इसलिए मैं बहुत ही आपको exact बता देती हूँ कि क्या हो सकती है क्या नहीं हो सकती ठीक है अगर calls को manage कर सकते हो तो you can go with your data pack as well क्योंकि कभी कबार आपको you know थोड़ा बहुत नेट कर जो भी speed होता है वह अपन डाउन भी होने लगता है तो अपन डाउन होता है कुछ यहां पर VPN कनेक्ट करने में काफी ज्याद़ प्रॉब्लम होती है वाइफा का connection काफी ज्याद़ हाई होता है तो इसलिए यहां पर आपको बा यहां पर सकते हैं इंग यहां पर उन छाला जाजसा थी जडियो YOURोतसों आपको आपको नहीं इंकना ही पड़ेगा अगर आपके पहस पैसे नहीं you किसी के साथ आप help ले और इसके बाद जो भी आपका स्टाइफ कर सकते हो आइ तिंग 2,000-3,000 पुछ ऐसे चार्ज करते हैं गाइस इंस्टलेशन वाइफा कनेक्शन के पूरे होते हैं तो मेक शूर आप एक बार सोच समझ की जो भी करना है करी जागा बट यह कंपनी का रिक्वार्मेंट होता है कि आपका वाइफाइ कनेक्शन रहना है तो या गाइस आप में थोड़ा बहुत आपको आइडिया दे चुकी हूं रिकार्डिंग देटा पैक आन डी वाइफाइ क आपको बेटर ऑप्शन होती है तो इस शीज से आप जो भी आपके ऑप्शन लगते हो तो वह आप सेलेक्ट कर सकते हो ओके देन वीडियो में एंड तक बढ़ने रहने के लिए थांकी सो मच गाइस ऐसे ही जाने से पहले में शूर वीडियो को ज़रू लाइक कर देने उसे See you in my next video, Bye!